Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको दे रहा है कंप्लीट NCERT बुक, ncert Exemplar और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक विद कंप्लीट सॉल्यूशंस और कंप्लीट थ्योरी के साथ। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहेंगे कि बेस्ट कंटेंट और बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा ही यहाँ पे डिलीवरी दी जाती है। तो मतलब जो भी आपको कंटेंट मिल रहा है वो सब बेस्ट कंटेंट बेस्ट फैकल्टीज के ही थ्रू मिल रहा है। चलिए, तो किसी तरह की कोई पैसे की डिमांड नहीं, किसी तरह का कोई सब्सक्रिप्शन फीस नहीं। Magnet Brains अकेला ऐसा प्लेटफॉर्म जो 100% फ्री एजुकेशन आपको दे रहा है। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो इस वीडियो में हम लोग क्लास 6 स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए यहाँ पे कवर कर रहे हैं चैप्टर नंबर 2 का पार्ट 3। तो ncert Exemplar आप वीडियो वॉच कर रहे हैं सॉल्यूशंस के लिए, तो यहाँ पे आपको मिल रही है ncert Exemplar पार्ट 3, ठीक है, पार्ट 3 और टॉपिक है हमारा geometry. तो चैप्टर नंबर 2 है आपके ncert Exemplar में। इसके एक एक क्वेश्चंस को वॉच करिएगा, सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे मैंने कवर किया है सब्जेक्टिव पार्ट को। तो यहाँ पे आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर 42 से लेके क्वेश्चन नंबर 60 तक। तो क्वेश्चन नंबर 42 से क्वेश्चन नंबर 60 तक ये वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बार बार बता रहा हूँ आपको। और इसी के साथ मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने पार्ट 1 और पार्ट 2 पूरा वॉच किया होगा, जहां मैंने पार्ट 1 में एमसीक्यूज को कवर किया था और पार्ट 2 को मैंने पार्ट 2 के अंदर मैंने ट्रू एंड फॉल्स और फिलिंग द ब्लैंक्स को कवर किया था। चलिए, तो यहाँ पे सब्जेक्टिव वैरायटी को हम लोग देख लेते हैं। हाफ मार्क्स, 1 मार्क्स के और 2 मार्क्स के क्वेश्चन कैसे फ्रेम हो सकते हैं from question number 42 to question number 60 part 3। ये रहा आपका क्वेश्चन पहला, मतलब क्वेश्चन नंबर 42 इस वीडियो का जो पहला सवाल है वो ये है कि name all the line segments in figure 2.24। सारे लाइन सेगमेंट्स का नाम बताइए जो फिगर आपको दिया है। लाइन कब बोलते हैं और लाइन सेगमेंट कब बोलते हैं, पहले तो ये क्लियर होना चाहिए। जब मैं बोलूंगा अकेली लाइन, तो लाइन का मतलब दोनों एंड पे एरो जब दिया होता है, क्योंकि यहाँ पे एरो नहीं दिया, फिक्स्ड पॉइंट दिया है, स्टार्टिंग पॉइंट दिया है, एंड पॉइंट दिया है। जब किसी लाइन की स्टार्टिंग और एंडिंग फिक्स रहती है तो इस केस में हम कहते हैं कि ये मेजर्ड लाइन है, इसलिए वर्ड सेगमेंट को इसके आगे यूज किया जाता है। इसी में देखिएगा जो फिगर आपको दिया है, तो यहाँ पे सारे लाइन सेगमेंट्स का नाम बताइए। तो देखिए, एक तो पूरी इंपॉर्टेंट लाइन जो पहली लाइन है वो है AE, और इस AE के ऊपर क्योंकि बहुत सारे पॉइंट मार्क्ड हैं तो हर लाइन सेगमेंट हम बोल सकते हैं, ठीक है। ये एक फिक्स्ड पार्ट होगा, ये एक फिक्स्ड पार्ट है, ये एक फिक्स्ड पार्ट है, ये एक फिक्स्ड पार्ट है, तो इनके भी नाम बताने हैं। AE मेन लाइन, उसके बाद AB मैं बोल सकता हूं, मैं यहाँ पे BC बोल सकता हूं, मैं यहाँ पे CD बोल सकता हूं, मैं यहाँ पे DE भी बोल सकता हूं। ये हैं वो सारे लाइन सेगमेंट। क्या सर यहाँ पे BD बोल सकते हैं? एकदम आप यहाँ पे BD भी बोल सकते हैं।
आप यहाँ पर मैं बोलूँगा बी डी के साथ साथ आप एक लाइन बी डी के बाद बी ई भी बोल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं सी ई भी बोल सकता हूँ, सी डी तो मैं ऑलरेडी बोल चुका था, सी से लेके ई तक ये भी एक लाइन सेगमेंट है, ठीक है। मैंने यहाँ पे ए ई पूरी एक लाइन बोली, ए बी बताया, ए सी बताया, ए सी नहीं बताया, ए सी भी हम बोल सकते हैं। तो देखिए हम ए सी भी बता सकते हैं यहाँ पे, ए से लेके सी तक ये भी एक लाइन सेगमेंट है, ए से लेके डी तक ये भी एक लाइन सेगमेंट है। तो आप देख रहे हैं पॉइंट ए के साथ बनने वाले चार लाइन मैंने बता दी, ए ई पूरी एक लाइन, फिर उसके बाद ए बी, ए बी के बाद मैं बोलूंगा ए सी, ए डी, ठीक है। तो यहाँ पे A B, A C, A D, A E, चार लाइन मैंने यहाँ पे बताई है, ठीक है। तो A B, A C, A D and A E. B के साथ बनने वाली ये एक लाइन सेगमेंट बी सी, ठीक है, फिर उसके बाद बी डी और फिर उसके बाद बी ई। तो यहाँ पे बी डी भी है, यहाँ पे बी ई भी है। इसी के साथ में सी के साथ बनने वाली आप देख रहे हैं यहाँ से सी से लेके ई तक की लाइन सेगमेंट, तो सी ई मुझे यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ पे मुझे सी डी भी दिख रहा है, और इसके बाद यहाँ पे डी ई, तो ये रहा आपका डी। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 42 में कितने लाइन सेगमेंट्स हैं, उन सब के मैंने नाम लिख दिए। आपको यहाँ प्रॉपर तरीके से लिखना है सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन के बाद आपको यहाँ पर उन सब लाइन सेगमेंट्स के नाम देने हैं। क्लियर है? चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 42 हमने यहाँ कर दिया है क्लियर, और कैसे करना था वो मैंने आपको बता दिया। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 43 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 43 क्या कह रहा है, इसको देखिए। ये कह रहा है name the line segment shown in the figure 2.25। अब आपको एक फिगर दिया है सामने 2.25, इसमें बनने वाले लाइन सेगमेंट्स, देखिए अभी मैंने बताया लाइन किसको बोलते हैं और सेगमेंट्स किनको बोलते हैं। तो लाइन मतलब जब एरो बना होता है, एक एंडिंग और एक स्टार्टिंग, दोनों एंड पे अगर एरो बना है तो हम सिर्फ कहेंगे लाइन, क्योंकि यहाँ पे एरो नहीं दिख रहा, यहाँ पे मुझे क्लोज्ड फिगर दिख रहा है। तो जो लाइंस, जो साइड्स आपको दिख रही हैं वो बेसिकली लाइन सेगमेंट्स है। क्लियर? तो मेजर्ड लाइन दी हुई है। अब यहाँ पर कितनी साइड्स हैं तो आप उनका नाम बता दीजिए। देखिए फिगर जो आपको दिया, आप यहाँ पे प्रॉपर तरीके से लिखेंगे सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन के बाद आप हर साइड का नाम बताएंगे, मतलब लाइन सेगमेंट्स का नाम बताएंगे। तो हम चालू करते हैं वर्टेक्स ए से। तो ए ई एक साइड है, ये एक लाइन सेगमेंट है ए ई। देन इसके बाद ई डी, तो हम ई डी, तो एक कोई रोटेशन आपको पकड़ना है, चाहे आप क्लॉकवाइज चल लीजिए चाहे आप एंटी क्लॉकवाइज चल लीजिए। ए ई, देन इसके बाद ई डी, देन उसके बाद डी सी, डी सी के बाद हम कहेंगे सी बी, और सी बी के बाद हम कहेंगे बी ए। और कोई लाइन सेगमेंट मुझे यहां पे नजर नहीं आ रही। क्लियर है? चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 43 आपने देखा कैसे सॉल्व करना है। सिंपल सा हाफ मार्क्स का इस प्रकार का क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 44 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 43 यहां कर लेते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर 44 क्या कह रहा है इसको देखिएगा।
State the mid points of all the sides of figure 2.26। ये जो आपको फिगर दिया है, इस फिगर के अंदर मिड पॉइंट्स बताइए। मिड पॉइंट्स मतलब बीच में पड़ने वाले पॉइंट्स। अब देखो लाइन सेगमेंट क्या क्या है, अगर आप देखेंगे, देखो ये एक ट्रायंगल दिया है, इस ट्रायंगल में सबसे पहले तो साइड्स क्या क्या है, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं यहां पे सीबी एक साइड है, ट्रायंगल क्या दिया है, सबसे पहले तो एक काम करो, देखो अटेम्प्ट कैसे करना है, यहां पे हम लिखेंगे प्रॉपर तरीके से सॉल्यूशन, सॉल्यूशन के बाद हम बोलेंगे ट्रायंगल का नाम। तो यहाँ पे एक ट्रायंगल जो मुझे दिख रहा है वो है C B A, C B A triangle. इस ट्रायंगल के अंदर अगर मैं देखूंगा तो सी बी एक साइड है, तो sides are, sides are C B, B A and A C, C B, B A and A C. Clear? और आप ड्राइंग से एक चीज नोटिस कर रहे हैं, वो आप क्या नोटिस कर रहे हैं कि यहां पे देखो किसी तरह की एक मार्किंग की हुई है, ये थ्री लाइंस मार्क की है, यहाँ पे भी थ्री लाइंस मार्क की है, यहाँ पे टू लाइंस मार्क की है, यहाँ पे टू लाइंस मार्क की है, यहाँ पे वन लाइन मार्क की है, यहाँ पे वन लाइन मार्क की है। इसका मतलब ये कि ये पार्ट इस पार्ट के इक्वल है, ये पार्ट इस पार्ट के इक्वल है, ये पार्ट इस पार्ट के इक्वल है। क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि सीबी पे वाई पॉइंट मार्क्ड है, तो mid point, mid point of CB, CB का मिड पॉइंट क्या है, वो है वाई। क्लियर? फिर मिड पॉइंट ऑफ BA, तो यहां पे हम लिख देते हैं मिड पॉइंट ऑफ ए, कौन सा ए, सॉरी बी ए, तो यहां पे आएगा बी ए। ये मिड पॉइंट क्या है, ये है जेड, ठीक है। तो यहाँ पे मिड पॉइंट ए बी का क्या है, जेड, क्योंकि मुझे ये चीज नजर आ रही है यहाँ पे जो डबल लाइन की मार्किंग की है। आप अगर इसको लिख के दिखाना चाहें तो इसको लिख के भी दिखा सकते हैं कि सीबी जो बना है, ठीक है, ऐसा ना लिखते हुए अगर मैं लिख दूं कि CB can be divided into CY when added with BY, ठीक है, तो CY और BY जब ऐड होगा तो CB बनाएगा, that means Y is the mid point, ऐसा लिख दीजिए, mid point, therefore mid point is Y, ठीक है, क्योंकि CB, CY और BY के एडिशन से बना है और जो Y बना है इस Y के दोनों साइड पे क्योंकि कॉमन पॉइंट्स मार्क किए हुए हैं, मतलब हमें जो सिंबल मार्क करके दिया है, ठीक है, वो ये बोल रहा है कि CY is equals to BY, as, as CY is equals to BY तो मिड पॉइंट इज Y। Similarly एक केस को हमने जब समझा दिया तो सिमिलरली मैं कहूंगा mid point of Mid point of B A is, B A का मिड पॉइंट क्या है, ये है Z। ऐसे ही mid point of, mid point of A C, A C का मिड पॉइंट हो जाएगा X। क्लियर है? तो आपने क्वेश्चन नंबर 44 को कैसे अटेम्प्ट करना है, मैं कहूँगा 1 मार्क्स या वन एंड हाफ मार्क्स में इस वैरायटी को भी टीचर आपके स्कूल टेस्ट या स्कूल एग्जाम में एकदम पूछ सकती है। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर 44 हमारा हो गया है, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ। 45th क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है name the vertices and the line segments in this figure. Vertices का मतलब क्या होता है? वर्टाइसेस का मतलब एक ऐसा पॉइंट, एक ऐसा पॉइंट जहां पे, जहां से या जहां पे नंबर ऑफ लाइंस आके मीट करें या वहां से प्रोड्यूस हो। तो वर्टाइसेस की डेफिनेशन आपको ये थ्योरी में भी पढ़ाई गई थी। तो वर्टाइसेस का मतलब a point in a plane, a point in a plane from which, from which line segments produce or on which they meet. तो वर्टाइसेस का मतलब ऐसा पॉइंट प्लेन के ऊपर जहां से लाइंस या तो निकलती हैं या जहां पे आके मीट करती हैं, ये सब वर्टाइसेस कहलाती हैं। क्लियर? तो therefore in the given figure vertices are, in the given figure vertices are, क्या क्या वर्टाइसेस यहां पे दिख रही हैं? तो आप मूव करिए clockwise, A E D C B. Clear है? आप देखेंगे ए पॉइंट के ऊपर बहुत सारी लाइंस आके मीट कर रही हैं, ठीक है। ऐसे ही ई पॉइंट के ऊपर आप देखेंगे ये वाली लाइन, ये वाली लाइन आके मीट कर रही है। डी पॉइंट पे अगेन तीन लाइन दिख रही हैं, सी पॉइंट पे अगेन मुझे तीन लाइन दिख रही हैं, बी पॉइंट पे दो लाइन दिख रही हैं, ए पॉइंट पे यहाँ पे फोर लाइंस दिख रही हैं। तो आपको कैसे चीज़ें सॉल्व करनी है ये आपको पता होना चाहिए। वर्टाइसेस क्या होती हैं ये डेफिनेशन मैंने इसलिए लिखी, अगर ये सवाल दो मार्क्स में आता है तो आप डेफिनेशन लिख कर आएंगे, टीचर को अच्छा लगेगा कि you know the definition. आप फिर उसके बाद अगर नाम बताएंगे तो आपको पूरे दो मार्क्स मिलेंगे। क्लियर है? तो वन मार्क्स डेफिनेशन है इसका, और अगर वन मार्क्स में आता है तो वन मार्क्स में आपसे वर्टाइसेस का नाम लिखिए, लाइन सेगमेंट्स का नाम लिखिए और आगे चलिए। और अगर टू मार्क्स या ज़्यादा मार्क्स में देखने को मिलता है तो प्लीज़ डेफिनेशन जरूर लिख कर आना, ठीक है। ऐसे ही हमसे लाइन सेगमेंट्स पूछा है, तो लाइन सेगमेंट्स क्या क्या हैं, तो लाइन सेगमेंट्स हम यहाँ पर देख लेते हैं। अब लाइन सेगमेंट्स में यहाँ पे क्या क्या देख पा रहा हूँ, देखना लाइन सेगमेंट्स किनको बोलेंगे, जो लाइंस प्रॉपर तरीके से जिनका एंडिंग पॉइंट और स्टार्टिंग पॉइंट है। अगर मैं ए से चालू करता हूँ और यहाँ से मूवमेंट चालू करता हूँ, देखना ए ई एक लाइन है तो यहाँ पे लाइन सेगमेंट ए ई हो गई। फिर उसके बाद ई से नीचे डी की तरफ, तो ई डी एक लाइन सेगमेंट हो गई, ये रही ई डी। फिर डी के बाद यहाँ पे डी सी हो गया, तो यहाँ पे एक डी सी हो गया, ठीक है। सी पे आ गए, सी के बाद आप बी तक चलेंगे तो सी भी एक लाइन सेगमेंट हो गया। फिर इसके बाद बी से ए तक चलेंगे तो यहाँ पे बी ए एक लाइन सेगमेंट हो गया। अब देखो ये भी तो लाइन सेगमेंट है जो बीच में है, तो ये है आपका ए सी एंड ए डी। तो यहाँ पे मैं बोल दूंगा सी ए बोल लो या ए सी बोल लो, यहाँ पे आप ए डी बोल लो या डी ए बोल लो। तो ये सब लाइन सेगमेंट्स हैं। कितनी लाइन सेगमेंट्स हैं? दो, दो, चार, पाँच, छः, सात। और कितने वर्टाइजेस हैं? तो पांच वर्टाइजेस हैं। Total number of vertices are five and total number of line segments are seven. Clear है? तो दो, दो, चार, पाँच, छः, सात, इस तरीके से आपको क्वेश्चन नंबर 45 को अटेम्प्ट करना था। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 46 क्या कह रहा है, बोर्ड कर लेते हैं clear. Next question, question number 46 कह रहा है राइट डाउन 15 एंगल्स, 15 एंगल्स के नाम बताइए और ऐसे बताने हैं कि उन सब का जो मेजरमेंट है वो 180 डिग्री से कम हो। इन्वॉल्व इन फिगर 2.28, इस फिगर के अंदर सारे एंगल्स का नाम बताइए जो 180 डिग्री से छोटे हैं। चलिए देखिएगा, सबसे पहले तो हम यहाँ पे ये वाला ट्रायंगल पकड़ लेते हैं, ठीक है। अब इस ट्रायंगल में तीन एंगल बनते हुए दिख रहे हैं, तो आप सबसे पहले यहाँ पर ट्रायंगल एफ बी सी को पकड़ रहे हैं, ठीक है, एफ बी सी। इस ट्रायंगल के अंदर तीन एंगल बनेंगे, एंगल बी एफ सी, फिर एंगल एफ सी बी, फिर एंगल सी बी एफ। हो गए तीन एंगल कंप्लीट इस ट्रायंगल के अंदर, ठीक है। इस ट्रायंगल के बाद मैं ट्रायंगल पकड़ रहा हूं ये वाला, ठीक है, तो इसको हम कर देते हैं क्लियर, ये हटा दिया, ठीक है। अब है हमारे सामने ट्रायंगल, ट्रायंगल एफ डी सी, और एफ डी सी ट्रायंगल के अंदर अगेन तीन एंगल्स बनेंगे, angle D F C, angle F C D, ठीक है, फिर एंगल सी डी एफ।
मूवमेंट किसी एक जगह पे रखना, मतलब आप यहाँ तो क्लॉकवाइज मूव कर लो या एंटी क्लॉकवाइज मूव करो। इस केस में मैंने एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट किया और मैं एक एक एंगल बताता हुआ चला। D F C vertices F के साथ बताया, फिर एफ सी डी बताया मैंने और फिर सी डी एफ बताया। ठीक है, बोर्ड यहाँ पे भी कर देते हैं क्लियर। तो हमारे सामने दो ट्रायंगल्स हो गए। अब मैं ये वाला क्वाड्रिलेटरल पकड़ लेता हूँ। ठीक है, तो ये क्वाड्रिलेटरल है क्योंकि चार साइड से बना हुआ है, तो यहाँ पे इस क्वाड्रिलेटरल की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्वाड, और क्वाड का नाम A D F E, A D F E. इस क्वाड्रिलेटरल के अंदर मैं देख रहा हूँ angle E A D, angle E A D, angle A D F, angle D F E, angle D F E के बाद एंगल एफ ई ए। ठीक है, तो चार एंगल यहां बन रहे हैं, तीन यहां, तीन यहां। ठीक है, इस क्वाड्रिलेटरल के बाद हम पिक कर रहे हैं यहां पर इस ट्रायंगल को। ठीक है, इस ट्रायंगल में देखिएगा, इसका मैं नाम दे रहा हूं ट्रायंगल ई एफ बी, जो हमें दिया है ई एफ बी ट्रायंगल के अंदर देखना, ई एफ बी के अंदर एंगल बी एफ, ठीक है, बी ई एफ, तो एंगल बी ई एफ, ठीक है, फिर angle E F B, E F B, फिर angle F B E, F B E. तो ये देखो यहाँ पे ये तीन एंगल यहाँ बन रहे हैं। तो आप इस तरीके से नाम दे सकते हैं सारे, वो आपने नाम दे दिए। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, आपने इन दो एंगल्स का अलग-अलग नाम दिया, यहाँ पे एक कॉमन नाम भी आ रहा है। क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो ये जो पूरा ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल के अंदर, ठीक है, क्योंकि आपने ये वाला एंगल तो बता दिया है, आपने पूरा कंप्लीट एंगल नहीं बताया, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं angle D C B, angle D C B ये भी एक एंगल है। ठीक है, फिर मैं अगर इसको यहां से हटा दूं और आप अगर ये पूरा एंगल देखें, कौन सा, ये वाला पूरा ट्रायंगल देखें, तो इसके अंदर आपने ये कंप्लीट पूरा बड़ा एंगल नहीं बताया, तो एंगल सी ई बी, ठीक है, तो ये सारे एंगल्स मिल रहे हैं आपको। ठीक है, और ये सब के सब एंगल्स आप देखेंगे 180 डिग्री से छोटे ही आ रहे हैं, क्योंकि ट्रायंगल और क्वाड्रिलेटरल है। क्वाड्रिलेटरल में जो अपोजिट एंगल्स होते हैं इनका सम 180 डिग्री होता है। तो ये आप हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, दो एंगल्स का मिलके सम 180 होता है, तो कॉमन सी बात है ये दोनों एंगल्स 180 डिग्री से छोटे ही होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 46 में कितने एंगल्स थे वो सब हमने बता दिए, कहाँ कहाँ थे वो आपने बताई, ये हेडर है। ठीक है, इसके अंदर आपने एंगल्स बताए।
और यहाँ पे ये दो एंगल्स आपने इंक्लूड नहीं किए थे, इनको आपने बाद में बताया, ठीक है। तो तीन तीन छः और तीन नौ, नौ और चार तेरह, चौदह, पंद्रह, फिफ्टीन एंगल्स हमसे पूछे थे, ये हमने फिफ्टीन एंगल्स बता दिए। क्लियर? तो कैसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना था, क्वेश्चन नंबर 46 आप लोगों ने वॉच कर लिया। कर लेते हैं बोर्ड क्लियर, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 47 क्या कह रहा है, ये कह रहे हैं name the following angles of figure 2.29। इस फिगर में आप एंगल्स के नाम बताइए यूजिंग थ्री लेटर्स, तीन लेटर्स का यूज करके आपको बताना है। और आपको देखो यहाँ पे नंबरिंग के थ्रू क्वेश्चन दिया है, मतलब एंगल वन कौन सा एंगल है, तीन लेटर्स का यूज करके बताइए। एंगल वन, ये बन रहा है एंगल वन इतने से गैप में, तो ये गैप कहाँ है, ये गैप है इसके बीच में यहां पर। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि जो एंगल वन है ये है angle DBC, angle DBC। अब कई बच्चे कहेंगे सर हमने तो एंगल सीबीडी लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, सीबीडी लिख दीजिए, बात वही है, ठीक है। आप चाहे डीबीसी बोले, आप चाहे सीबीडी बोले, ठीक है। सेंटर का वर्टेक्स पे ध्यान रखना, बस ये जो सेंटर का गैप है जहां पे बन रहा है वो हमें बताना जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये दोनों एंड्स के थ्रू, क्योंकि तीन लेटर्स का यूज करना है तो डीबीसी बोल सकते हैं, सीबीडी बोल सकते हैं। एंगल वन उस गैप को बता रहा है। इसके बाद उन्होंने हमसे पूछा है एंगल टू, एंगल टू कहाँ है, तो आप देखेंगे ये वाला जो गैप है ये एंगल टू, मतलब ये दो आर्म्स हैं, एक ये वाली आर्म है, एक ये वाली आर्म है। अब इसके साथ आप बताइए इस गैप के अंदर, तो यहां पे ये हो जाएगा angle EBD, angle EBD। और दूसरा अगर कोई ये बोलना चाहता है कि हमने बोला एंगल DBE, तो वो भी सही है, ठीक है। DBE वाला गैप आप ऐसे दे लें या ऐसे देख लें, कोई इशू नहीं। क्लियर? इसके बाद इन्होंने हमसे पूछा है एंगल थ्री बताइए। एंगल थ्री कहां पर है, इसको कर लेते हैं क्लियर। एंगल थ्री बन रहा है इन टू आर्म्स के बीच में, तो ये वो दो आर्म्स हैं। इन दो आर्म्स का नाम आप ए बी ई बोल दें या ई बी ए बोल दें, कोई दिक्कत नहीं। एंगल ए बी ई या आप बोल दें एंगल ई बी ए। अब सर क्या हमें दो दो लिखकर आने एग्जाम में या टेस्ट में? तो ऐसा नहीं है, आपको नहीं लिखकर आना। द रीजन इज बीइंग आपसे तो सिर्फ तीन लेटर्स का यूज करके एंगल वन पूछा था। ये मैं बता रहा हूँ जो बच्चे इस तरीके से जवाब दे रहे हैं या ऐसा दे रहे हैं उन लोगों के लिए, ठीक है। तो दोनों सही हैं, आप कोई भी एक इसमें से यूज कर सकते हैं। अब एंगल वन को जब एंगल टू के साथ ऐड किया जाएगा, नेक्स्ट क्या बोल रहा है वो हमसे डी पार्ट में, जब एंगल वन को मैं ऐड कर दूंगा एंगल टू के साथ, तो क्या बनेगा? यहाँ पे देखना एंगल वन क्या है, तो एंगल वन था आपका C B D, angle C B D को आपने ऐड कर दिया एंगल डी बी ई के साथ, तो डी बी ई के साथ जब आपने ऐड किया तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक बड़ा एंगल मिला। कौन सा एंगल मिला? सी बी ई। तो आपको एंगल सी बी ई मिला। यहाँ पे हम लिखेंगे सी बी ई, तो एंगल सी बी ई, ये पूरा एंगल हम यहाँ पे एंगल वन प्लस एंगल टू को बोलेंगे। ऐसे ही एंगल टू प्लस एंगल थ्री क्या है, तो एंगल टू प्लस एंगल थ्री देखो, ये एंगल टू है और ये वाला एंगल थ्री है, ठीक है। तो यहां पे हम बोलेंगे D B E, angle D B E add होगा एंगल ई बी ए के साथ, और ये जब ऐड होगा तो एक बड़ा एंगल बनेगा, वो क्या बनेगा, तो वो बनेगा डी बी ए। तो D B A, angle D B A. Sir ये लिखकर आना है, तो यस आपको बताना है एंगल टू क्या है, एंगल थ्री क्या है, इससे कौन सा एंगल बन रहा है। तो तीन लेटर का यूज करके आपने क्या एंगल बताया वो आपको बॉक्स में डाल के आना है। क्लियर है? इसके बाद आपसे कहा है angle one plus angle two plus angle three, तीन एंगल्स का सम, ठीक है। तो आप देखिएगा तीनों एंगल्स, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, फिर ये वाला एंगल, तीनों एंगल जब आपस में ऐड होंगे तो आप देखेंगे एक बड़ा एंगल बनेगा, ठीक है। इन तीनों एंगल्स के नाम लिख दीजिए। एंगल वन कौन सा था? एंगल वन था एंगल सी बी डी, तो सी बी डी के साथ ऐड हुआ, क्या ऐड हुआ? एंगल डी बी ई, इसके साथ ऐड हुआ क्या? एंगल थर्ड वाला ई बी ए, इससे आपको क्या मिला? आपको मिला एंगल सी बी ए। तो ये आपका आंसर है, तीनों एंगल का सम। क्लियर? एंगल सी बी ए, यहां पे देखिएगा एंगल सी बी ए, ये पूरे बड़े वाले एंगल से, तो एंगल सी बी ए में से अगर मैं माइनस कर दूं एंगल वन को, एंगल वन है मेरा सी बी डी, तो C B D, angle C B D को अगर मैं माइनस कर दूं तो आप नोटिस करेंगे कि सिर्फ इतना पार्ट बचेगा। बड़े एंगल से ये पार्ट काट के निकाल दिया तो एंगल टू प्लस एंगल थ्री बचेगा। एंगल टू प्लस एंगल थ्री है आपका angle D B A, angle D B A.
खत्म कहानी। ये आंसर है, तीन लेटर्स का यूज करके आपने एंगल बताया। तो फाइनली क्वेश्चन नंबर 47 को आपने यहाँ खत्म कर दिया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 48 क्या कह रहा है, तो बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। और क्वेश्चन नंबर 48 देखिएगा, यहाँ पे क्या बोल रहा है, name the points and then the line segments in each of the following figure. अब देखो आपके यहाँ पे सामने चार फिगर हैं, आपको यहाँ पे ये बताना है name the points and then the line segments. आपको पॉइंट्स बताने मतलब वर्टाइसेस का नाम बताना है और लाइन सेगमेंट्स का नाम बताना है in each of the following figure. तो आसान है ये चीज। चलो यहाँ पे लाइन सेगमेंट्स का नाम देना चालू करते हैं। तो पहला फिगर जो आपको दिख रहा है ये ट्राइंगल ए बी सी है, ठीक है। यहाँ पर जो पॉइंट्स हैं वो कौन कौन से हैं, तो A comma B comma C, ये तीन पॉइंट्स हैं। और लाइन सेगमेंट्स क्या क्या हैं, तो लाइन सेगमेंट्स हैं आपके सामने ए बी, फिर बी सी और फिर सी ए। खत्म बात, यही तो करना है बस। तो सारे फिगर्स में हमें यही करना है। यहाँ पे कौन कौन से पॉइंट हैं, तो ए बी सी डी, मैं ऐसा बोल सकता हूँ A comma B comma C comma D. और लाइन सेगमेंट्स क्या क्या हैं, तो A B B C C D D A, बस यही लिखना है हमें। तो देखिएगा ए बी एक लाइन है, फिर बी सी एक लाइन है, फिर सी डी एक लाइन है, ठीक है। तो A B B C C D और फिर डी ए एक लाइन है, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा इस वाले फिगर में, तो ये एक पेंटागन है, पांच साइड का फिगर है। तो यहाँ पे पॉइंट्स क्या क्या हैं, तो ये है A B C D E, तो ये पांच पॉइंट है यहाँ पर A B C D E. अब लाइन सेगमेंट्स के नाम बताइए, तो आसान है, लाइन सेगमेंट के नाम बताइए। देखिए ए बी एक लाइन सेगमेंट है, फिर उसके बाद बी सी एक लाइन सेगमेंट है, फिर उसके बाद सी डी एक लाइन सेगमेंट है, फिर उसके बाद डी ई एक लाइन सेगमेंट है, तो ये डी ई भी हम लिखेंगे। फिर उसके बाद ई ए एक लाइन सेगमेंट है, तो ई ए के बारे में हम लिखेंगे। क्लियर है? तो ये सारी लाइन सेगमेंट्स लिख दी, बस यही आपको करना था। इस वाले फिगर को देखिए, यहाँ पे कौन कौन से पॉइंट है, तो यहाँ पे ए पॉइंट है, बी पॉइंट है, ठीक है, फिर सी पॉइंट है, फिर डी पॉइंट है, फिर ई भी है और एफ भी है, ठीक है। अब लाइन सेगमेंट्स क्या क्या हैं, तो यहाँ पे लाइन सेगमेंट्स है ए बी, ए बी के बाद यहाँ पे ए, अब इस पॉइंट का नाम नहीं दिया, ठीक है, तो ए बी लाइन सेगमेंट है, ई जो पॉइंट दिया वो यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे मुझे कोई पॉइंट नहीं दिया, इसका मतलब लाइन सेगमेंट सिर्फ ए बी है। यहाँ पे लाइन सेगमेंट है सी डी, ठीक है। अब एक लाइन सेगमेंट है ई एफ, तो बस यही तीन लाइन सेगमेंट है यहाँ पर, ठीक है। अगर यहाँ पे कोई पॉइंट मुझे दे देते तो फिर उस केस में मान लो ये एम दे देते तो मैं बोलता ए एम और बी एम भी लाइन सेगमेंट है। यहाँ पे मान लो मुझे पॉइंट दे देते एन, तो इस केस में मैं कहता सी एन और डी एन भी एक लाइन सेगमेंट है, फिर एन एफ भी एक लाइन सेगमेंट है, फिर एन ई भी एक लाइन सेगमेंट है, एन एम और फिर एम ई भी एक लाइन सेगमेंट है। तो यहाँ पे फिर नंबर ऑफ लाइन सेगमेंट्स बढ़ जाते हैं। अभी सिर्फ तीन ही लाइन सेगमेंट यहाँ पे क्योंकि हमें दिख रही है तो हम वही तीन दिखाएंगे। क्लियर है? चलिए, तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन नंबर 48 को अटेम्प्ट करना था। बोर्ड कर लो, क्लियर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 49 में क्या कह रहा है। तो which point in figure 2.31, ये जो फिगर दिया है, appear to be the mid point of the line segments. When you locate a mid point, name the two equal line segments. अब ये कह रहा है आपको यहां देखने के बाद कहां पे ये समझ आ रहा है कि वो जो मिड पॉइंट है वो मिड पॉइंट है, उसके पीछे रीजन भी देना है, ठीक है। और अगर आपको कहीं मिड पॉइंट देखना है, दिख रहा है, तो वो दो इक्वल सेगमेंट्स का नाम बताना है। अब आप अगर पहले फिगर में देखेंगे तो लाइन सेगमेंट ए बी आपको दी है, लाइन सेगमेंट का नाम ए बी, पहला फिगर में देखना मैं क्या बोल रहा हूँ, पहला फिगर जब आप देख रहे हैं तो लाइन सेगमेंट ए बी दिया है, बट सी पॉइंट जो है वो ए के पास में वो बी से दूर है, अलग ही दिख रहा है, तो हम यहाँ पे सी पॉइंट को नहीं बोलेंगे मिड पॉइंट। तो there is no mid point, there is, हम कहेंगे there is no mid point, कोई मिड पॉइंट नहीं है, ठीक है। सेकंड फिगर की तरफ देखना, अब देखो इस फिगर में लाइन सेगमेंट बी ए दिया है, बट इस बी ए पे मुझे पॉइंट जो ओ दिया है ये कुछ ऐसा लग रहा है कि मिड में है, तो मैं ऐसा बोल सकता हूं B O, B O A O है। बट क्वेश्चन को अगर मैं देखता हूं तो यहाँ पे बोल रहा है which point in the figure 2.31, इन सारे तीनों फिगर्स में appear to be a mid point of the line segment, ठीक है। अब अपीयर तो हो रहा है, O is the mid point. When you locate the mid point, name the two equal line segments formed by it. तो वो दो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि जो B से O तक की दूरी है ये A से O तक की दूरी होगी। बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है इस क्वेश्चन में, ये अपीयर्ड हो रहा है मतलब दिख रहा है, लेकिन क्या है यहाँ पे जितना क्लियर थर्ड में दिखाया गया है, थर्ड फिगर में यहाँ पे मुझे ये जो सिंबल दिया है, आपको बेसिकली ये जो क्वेश्चन है ना ये ये सिखा रहा है कि सिंबल के थ्रू ही आप चीज इक्वल बोल सकते हैं। तो यहाँ पे अपीयर सिर्फ रिजेंबल कर रहा है, ऐसा देख के मैं जवाब नहीं दूंगा। हो सकता है बीओ थोड़ा सा छोटा हो, एओ बड़ा हो, ऐसा हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे किसी तरह का कोई सिंबल का यूज नहीं किया गया, ठीक है। अगर सिंबल का यूज करते तो मैं पक्का बोलता कि यस यहाँ पे बी ओ ए ओ के बराबर है, जैसा कि इस फिगर में है। यहाँ पे आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे जो बी डी है ये सी डी के बराबर क्लियरली बोला गया है। तो मैं ऐसा कहूँगा कि थर्ड फिगर में ये चीज तो एकदम क्लियर्ड है कि बी डी सी डी के इक्वल है, बी डी सी डी के इक्वल है क्योंकि डी मिड पॉइंट है, डी इज मिड पॉइंट। ये मुझे कैसे पता चल रहा है? क्योंकि इन्होंने सिंबल के थ्रू मुझे दिखाया है। ये सिंबल है, ये जो लाइन मार्क की है ना, ये सिंबल है। ये सिंबल मुझे ये बताता है कि इतना पार्ट इस पार्ट के बराबर है। तो इस क्वेश्चन में मैं कहूँगा सिर्फ थर्ड फिगर ऐसा है जो कि क्लियर व्यू दे रहा है, ठीक है। तो एकदम क्लियर समझ आ रहा है और वो दोनों मैंने इक्वल पार्ट्स लिख दिए हैं। तो क्वेश्चन नंबर 49 हो गया। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 50 की तरफ। Is it possible for the same line segment to have two different lengths? देखो क्वेश्चन को रीड कैसे करना है। इज इट पॉसिबल, क्या ये पॉसिबल है for the same, for the same के बाद क्या, तो फॉर द सेम के बाद ये स्टेटमेंट लिखा है और ये ए पार्ट है, ठीक है। तो मैं इस क्वेश्चन को कैसे पढ़ रहा हूं वो ध्यान देना। Is it possible for the same line segment to have two different length? Same line segment अगर कोई दी है, ये एक लाइन सेगमेंट दी है और इसमें दो डिफरेंट लेंथ हो, is it possible for the same line segment to have two different length? इसकी दो डिफरेंट लेंथ दी हो तो यहाँ पे देखना, लाइन सेगमेंट मतलब एक ऐसी लाइन जिसका एक स्टार्टिंग पॉइंट है, एक एंडिंग पॉइंट है। दो डिफरेंट लेंथ का मतलब होता है यहाँ पे दो अलग-अलग लाइन सेगमेंट अगर बीच में कोई पॉइंट दिया होता तो, क्योंकि लाइन सेगमेंट बोला है तो लाइन सेगमेंट की एक ही लेंथ होती है, दो डिफरेंट लेंथ नहीं हो सकती। बात समझ आ रही है? तो मैं इस केस में बोलूंगा नो, ठीक है। एक लाइन सेगमेंट की एक ही लेंथ होगी, ठीक है। Angle to have two different measures, is it possible for the same angle? Angle same है, ठीक है, सेम एंगल मतलब मान लो ये एक फिक्स एंगल है, मैं बोल रहा हूं ये है एंगल ए ओ बी, मान लो ऐसा है, ठीक है। तो is it possible for the same angle to have two different measures? ये मेजरमेंट एक फिक्स रहती है, तो इस केस में भी मैं कहूंगा नो, ठीक है। क्यों नहीं है आपको चीज के साथ समझा दिया। ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आता, बट हाँ इस चीज का यूज आता है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन सिर्फ आपको ये सिखाना चाह रहा है कि is it possible for the same line segment, इसी लाइन सेगमेंट के लिए पॉसिबल है कि इसकी दो डिफरेंट लेंथ बोल दूं। भाई मैंने बोल दिया 5 सेंटीमीटर है, अब मैं बोलूंगा नहीं ये 7 हो गई, ठीक है। तो ये 5 अगर बोल दिए तो ये 5 ही है, फिक्स है, एक ही लाइन सेगमेंट है और एक ही मेजरमेंट है उसका, क्लियर। ऐसे ही एक ही एंगल है, उसका एंगल फिक्स है, ठीक है, इसका एंगल डिफरेंट नहीं हो सकता, सेम एंगल के दो डिफरेंट मेजरमेंट नहीं हो सकते, एक ही मेजरमेंट होगा, क्लियर। तो क्वेश्चन नंबर 50 तक हमने कर लिए हैं सारे क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है। मूव करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 51 की तरफ।
Will the measure of angle ABC and angle CBD, यहाँ पे देखना ये ड्राइंग दी है, ठीक है, और इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन पूछा है। Will the measure of angle ABC, ये है एंगल ABC, इस एंगल में ये कह रहा है will the measure of angle ABC and of angle CBD, ये है एंगल C, B और D, ठीक है। Will the measure of angle ABC and of angle CBD make measure of angle ABD in figure 2.32? ये ऐसा बोलना चाह रहा है क्या एंगल ABC और एंगल CBD मिलके एंगल ABD बना रहे हैं? तो मैं कहूंगा यस। क्यों ऐसा? क्योंकि जब इन दोनों एंगल को मैं सम करूंगा, दोनों डिफरेंट एंगल अगर आप देखें तो दोनों एंगल डिफरेंट है, बट इसमें एक कॉमन आर्म है और वो कॉमन आर्म है BC, ठीक है। Because, because both angles contain, लिख लो यहां पे क्या लिख रहे थे हम कि भाई because both angles contain, uh, BC as common arm, ठीक है। अब क्योंकि BC इन दोनों के बीच में कॉमन आर्म है तो यस हम कहेंगे ये दोनों एंगल मिलके एंगल ABD बना रहे हैं, ठीक है, जैसा कि मैंने ऊपर लिखा है। तो यही पूछा था, will the measure of angle ABC and angle CBD make measure of angle ABD? तो यस, क्योंकि उन दोनों में कॉमन आर्म है BC। बस इतना ही लिखना और कुछ लिखने की एक्स्ट्रा जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 52 देखिएगा, यहाँ पर कर देते हैं। यस, हमने बोर्ड क्लियर कर दिया। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है will the length of line segment AB and line segment BC make the length of line segment AC in figure? Will the length of line segment AB and line segment BC, देखना एक लाइन सेगमेंट दी है AB, ठीक है, और एक लाइन सेगमेंट आपको दी है BC, तो एक लाइन सेगमेंट ये है और एक लाइन सेगमेंट ये है, क्या ये दोनों मिलके AC का फॉर्मेशन कर रहे हैं? तो एकदम सही कर रहे हैं, यस। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है यस। क्यों? इसको आप लिख के दिखा देना, क्योंकि जब AB को आगे ऐड किया जा रहा है किसके साथ, लाइन सेगमेंट BC के साथ, तो यहाँ पे क्योंकि कॉमन पॉइंट दोनों में B आ गया तो हम कह सकते हैं ये एक सीधी स्ट्रेट लाइन है AC, ठीक है। तो ये यस मेरा जवाब है यहाँ पे, हाफ मार्क्स का क्वेश्चन यस, ठीक है। तो सब्जेक्टिव में इतने ही छोटे क्वेश्चंस आते हैं, बहुत ज्यादा मुश्किल कुछ नहीं आने वाला। ये कह रहा है ड्रॉ टू एक्यूट एंगल्स। अब एक्यूट एंगल्स क्या होते हैं तो देखिएगा, एक्यूट एंगल्स का मतलब measurement is less than 90 degree, ठीक है, मतलब ऐसा कोई भी एंगल जिसका मेजरमेंट 90 डिग्री से छोटा है, तो an angle, an angle having, having measurement less than 90 degree, 90 degree से कम जिसका भी मेजरमेंट है उसको हम एक्यूट एंगल बोलते हैं। तो अब सवाल में क्या बोला है, सवाल में हमसे सिंपल सा एक शब्द बोला है, ड्रॉ टू एक्यूट एंगल्स, ऐसे दो एक्यूट एंगल बनाओ, ठीक है, एंड वन ऑब्ट्यूज एंगल, और एक ऑब्ट्यूज एंगल बनाओ। तो देखो ऑब्ट्यूज एंगल का मतलब क्या है, तो यहाँ पे ऑब्ट्यूज एंगल भी हम लिख देते हैं। ऑब्ट्यूज एंगल का मतलब an angle with measurement, an angle with measurement greater than 90 degree, जिसका मेजरमेंट 90 डिग्री से ज्यादा है, ठीक है। तो ये कह रहा है दो एक्यूट एंगल्स चाहिए इनको, ठीक है, टू एक्यूट एंगल्स, और इनको एक ऑब्ट्यूज एंगल चाहिए। क्या करना क्या है उससे वो आगे रीड कर लेते हैं। देखना, draw two acute angles and one obtuse angle without using a protractor. अब प्रोटेक्टर क्या होता है, तो प्रोटेक्टर एक बेसिकली टूल है जो आपके geometry बॉक्स में है, ठीक है। तो आप जब geometry बॉक्स पिक करते हैं तो उसके अंदर आप देखेंगे ऐसा कर्व्ड एक स्केल होता है, ठीक है, जिसको हम डी भी बोलते हैं। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि प्रोटेक्टर का यूज किए बिना इससे यूज किया जाता है एंगल्स का मेजरमेंट करने के लिए। तो ये कह रहा है इसका यूज किए बिना आप दो acute angles one obtuse angle बनाइए, ठीक है, full stop. Estimate the measure of the angles, और एक एस्टिमेशन लगाइए कि जो एंगल आपने बनाया है, ठीक है, उसका मेजरमेंट क्या है। Measure them with the help of a protractor and see how much accurate is your estimation. अब आप प्रोटेक्टर का यूज करिए और ये बताइए आप कितने, आपने सही अंदाजा लगाया। एस्टिमेशन मतलब अंदाजा लगाना। तो दो एक्यूट एंगल, एक्यूट एंगल वो एंगल जो 90 डिग्री से कम है, तो 90 डिग्री से कम एंगल। अब देखो जब भी आपको एक, देखो ये कुल मिला के ये सिखाना चाहता है कि आपको देखते ही समझ आना चाहिए कि कोई एंगल कितने डिग्री तक हो सकता है। मान लो मैं एक लाइन ले रहा हूं ए बी, देखो बनाने का तरीका बता रहा हूं, मैं एक लाइन ले रहा हूं ए बी, हमें ये पता है कि यहां से यहां तक, मतलब जब मैं एक स्ट्रेट लाइन बनाऊंगा तो ये स्ट्रेट लाइन जब मैं बनाऊंगा, ठीक है, तो ये यहां पर 90 डिग्री का एंगल बनता है। अगर आपको ये चीज समझ आ गई, ठीक है, अब आपको एंगल बनाना 90 डिग्री से नीचे, तो 90 डिग्री से नीचे बनाने के लिए हम हल्की पेंसिल का यूज करेंगे, ठीक है, मतलब आप हल्की पेंसिल का यूज करिएगा। आपको इन पार्ट्स को 90 पार्ट्स में बांटना आना चाहिए। 90 पार्ट्स कैसे, आपको प्रोटेक्टर पता होना चाहिए, हमेशा 0 डिग्री से चालू होता है, ठीक है, और ये 90 डिग्री तक जाता है। अब मतलब यहाँ से यहाँ तक ये गैप आपको जो है ये 9 इक्वल गैप्स बनाने और हर गैप को आपको 10 10 10 का गैप रखना है। इसका मतलब 1 2 3 4 5 6 7 8 9। देखो गड़बड़ हुई है यहाँ पर, मैंने यही गैप और इक्वल गैप लेके चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं ऐसे इक्वल गैप ले लूँ, 1 2 3 4 5 6 7 8। अब देखो यहाँ पे गैप बड़ा आ गया, तो यहाँ पे बेसिकली 9 पार्ट्स करने हैं। अब वो आपको थोड़ा सा एस्टिमेशन लगाना पड़ेगा। 1 2 3 4 5 6 7 और ये 8, इस तरीके से, ठीक है। तो ये मैंने बनाया। अब देखो अगर मैं इसको ज्वाइन करता हूँ तो ये 10 डिग्री, ठीक है। अगर मैं इस पॉइंट को ज्वाइन करता हूँ ये 20 डिग्री, अगर मैं इस पॉइंट को ज्वाइन करता हूँ ये 30 डिग्री, अगर मैं इस पॉइंट को ज्वाइन करता हूँ ये 40 डिग्री। तो ऐसे आपको डिग्रीज बनानी आनी चाहिए। तो बेसिकली आपको एस्टिमेशन लगाना सिखा रहा है। आपको दो एक्यूट एंगल्स बनाने हैं, आप बस इस तरीके से मेजरमेंट करिए, ठीक है, और आप फिर वहाँ पे बता सकते हैं कि ये 90 डिग्री है। आप डार्क पेंसिल से 90 डिग्री बता दीजिए। इसके बीच में आप कहीं पे भी इस तरीके से आप मेजरमेंट कर लीजिए और इसको फिर मेजर करके देखिए। ये मैंने बोला 20 डिग्री, एक एंगल और बनाना है तो एक एंगल और बनाते हैं डार्क पेंसिल का यूज़ करके, 90 डिग्री का एंगल। और यहाँ पे मैंने अभी 20 डिग्री दिखाया था, ये 20 डिग्री दिखाया था, नेक्स्ट मैं दिखाता हूँ 60 डिग्री। तो यहाँ पे 90 का एकदम सेंटर्ड अगर लाइन खींच दूँ तो ये 45 डिग्री होगा, 45 डिग्री। ये भी 90 से छोटा है, तो देखो मैंने 45 डिग्री, इसको आप मेजर कर लो तो ये एंगल है आपका, नाम देना ज़रूरी है। ये लाइन थी ए बी और ये मैं देता हूँ सी, तो यहाँ पर इस पॉइंट को मैं नाम देता हूँ डी, तो D A B, angle D A B मैंने बनाया 45 डिग्री, ठीक है। यहाँ पे मैं नाम देता हूँ इस पॉइंट को ई, तो यहाँ पे मैंने एंगल बनाया है E A B equals to 20 degree. तो एक एस्टिमेशन लगाने का मैंने तरीका बताया आपको। एक्यूट एंगल बना दी, अब ऑब्ट्यूज बनाना, ऑब्ट्यूज बनाना मतलब अगर ये 90 डिग्री का एंगल है तो 90 डिग्री से बड़ा, तो जैसे ही आप बड़ा आगे निकाल देंगे तो ब्लू पेन का यूज कर लेता हूं। मान लीजिए मैंने ये बना दिया और मैं बोल रहा हूं मैंने 20 डिग्री ऊपर बना दिया, तो ये जो एंगल है यहाँ से यहाँ तक ये मैं ले रहा हूँ 120 डिग्री। पॉइंट था ए बी और इस पॉइंट को मैं नाम दे देता हूँ एम, तो एंगल एम ए बी is equals to 120 degree. ठीक है, 90 को क्रॉस किया तो मान लो 10, 10 के बाद यहाँ आया 20, तो 10 और 20 ऐसे गैप आपको समझ आने चाहिए। बाकी आप प्रोटेक्टर लगा के जब चेक करेंगे तो थोड़ा बहुत तो इधर जाएगा ही, ठीक है, वो जाएगा ही, क्योंकि एक्यूरेट नहीं बनाया ना आपने, विदाउट यूजिंग एनी प्रोटेक्टर आपने एंगल्स ड्रॉ किए हैं। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 53 हमने यहाँ कर लिया है। इस प्रकार के क्वेश्चन सवाल नहीं आते एग्जाम या टेस्ट में, अगर आया तो वो प्रोटेक्टर बोलेगा, प्रोटेक्टर का यूज करिए और आप एक प्रॉपर आपको एंगल दिया जाएगा, उस मेजरमेंट का आप एंगल बनाइए। क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर 53 हमारा हो गया सॉल्व। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54 की तरफ। इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है ये देखिएगा, ये कह रहा है लुक एट द फिगर 2.34, ठीक है, मार्क अ पॉइंट, पॉइंट मार्क करिए ए, ठीक है, यहाँ पे पॉइंट बोला है ए मार्क करना है, तो ए पॉइंट मार्क करना है, बी पॉइंट मार्क करना है। ए कैसे मार्क करना है वो उन्होंने बोला है, ए मार्क करिए which is in the interior of both angle 1 and 2। आप देख रहे हैं एंगल 1 क्या दिया है, तो आप देखेंगे एंगल 1 आपको ये वाला गैप दिया है, ये वाला जो गैप है ना ये एंगल 1 है, और एंगल 2 जो है ये पूरे एंगल को एंगल 2 बोल रहे हैं। अब ये कह रहे हैं कि एक पॉइंट ए पॉइंट ऐसा मार्क करिए जो कि दोनों एंगल 1 और 2 के अंदर होना चाहिए। तो ठीक है, 1 को भी कंसिडर करें और पूरे 2 के अंदर भी कंसिडर करें। तो ये लीजिए एक पॉइंट मैं ए पॉइंट मार्क कर देता हूं, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। देखो ये जो पॉइंट है आपका ए पॉइंट, ये इस एंगल 1 के अंदर, इस गैप के अंदर भी है और पूरे गैप के अंदर भी है। तो एंगल मतलब पॉइंट ए मैंने मार्क कर दिया। अब ये कह रहा है बी मार्क करिए which is in the interior of only angle 1। अच्छा, सिर्फ एंगल 1 के इंटीरियर में होना चाहिए, तो ये एंगल बी हो गया। देखो सिर्फ एंगल इंटीरियर मतलब इंटीरियर ऑफ एंगल 1, तो ये ठीक है, ये यही होगा क्योंकि 2 के लिए उन्होंने पूरे एंगल को 2 बोला है। तो अब ऐसा तो हम कर नहीं सकते, बाहर निकाल देंगे तो एंगल 1 के अंदर फिर पॉइंट नहीं आ पाएगा। तो एंगल 1 के अंदर पॉइंट होना चाहिए, हमने बी पॉइंट मार्क कर दिया, ठीक है। पॉइंट सी, अब आप एक पॉइंट सी मार्क करिए और इसके अंदर ये बोल रहा है कि इस पॉइंट सी के अंदर आप क्या करेंगे, तो 2 मिनट होल्ड करिएगा। चलिए यहां पर ये आपसे कह रहा है कि पॉइंट सी जो आपको मार्क करना है वो in the interior of angle 1 आपको मार्क करना है। तो point C in the interior of angle 1, सिर्फ इंटीरियर 1 के अंदर अगर मैं पॉइंट सी मार्क करूंगा तो ये रहा पॉइंट सी मार्क कर दिया, ठीक है। अब ये हमसे एक सवाल पूछ रहा है, state whether points B and C lie in the interior of angle 2 also. क्या ये बी और सी 2 के इंटीरियर में भी लाई कर रहा है? तो मैं कहूंगा यस, ये लाई कर रहा है और करेगा ही, क्योंकि एंगल 2 जो है वो पूरा है। तो जब एंगल 1 में आप कोई भी चीज डालेंगे तो पूरी एंगल 2 में भी दिखाएगी। हाँ, अगर वो सिर्फ इसको एंगल 2 बोलते अगर बोलते तो फिर कहानी अलग हो जाती, ठीक है। अभी उन्होंने क्या पूरे एंगल को एंगल टू बोला है, ठीक है, तो ये चीज आपको समझनी पड़ेगी। चलिए यहाँ पे बोर्ड कर देते हैं क्लियर और मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 55 क्या कह रहा है, find out the incorrect statement. True and false type का क्वेश्चन है कि आपको यहाँ पे स्टेटमेंट दिए हैं, आपको गलत स्टेटमेंट निकालना है। Find out the incorrect statement if any, अगर इसमें से कोई है इन द फॉलोइंग, ठीक है। तो यहाँ पे तीन स्टेटमेंट लिखे हैं, इन तीन में से आपको गलत स्टेटमेंट निकालना है अगर कोई है तो। An angle is formed when we have, कोई एंगल तब फॉर्म होता है जब हमारे पास, कोई एंगल तब फॉर्म होता है जब हमारे पास, ऐसा करके बोल रहा है, दो रेज होती हैं with a common end point. अब रे किसको बोलते हैं, तो रे का मतलब है कि ये एक रे होगी, ये एक रे होगी। रे उसको बोला जाता है जिसके एंड पॉइंट पे एरो हो, जिसके एक एंड पे एरो हो, दूसरे पॉइंट जो है वो, वो एक इनिशियल स्टार्टिंग पॉइंट हो, ठीक है। ये क्या कह रहा है, two rays with a common end point. अगर इन दोनों का कॉमन एंड पॉइंट, तो पहली बात तो रे में एंड पॉइंट होता नहीं है, तो रे में क्योंकि एंड पॉइंट नहीं होता तो two rays with a common end point, ये गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। चलिए आगे क्या बोल रहा है ये, two line segments with a common end point, दो लाइन सेगमेंट जिनका कॉमन एंड पॉइंट हो, तो कॉमन एंड पॉइंट, ठीक है, अगर दोनों का कॉमन एंड पॉइंट है तो ये भी गलत स्टेटमेंट है। यहाँ पे क्या बोला है, find out the incorrect statement if any in the following, an angle is formed when we have two rays with a common end point, two rays with a common end point, तो ये तो गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। Two line segments with a common end point, ये भी गलत स्टेटमेंट है। A ray and a line segment with a common end point, एक रे और एक लाइन सेगमेंट, एक रे और एक line segment with common end point. देखो एंड पॉइंट तीनों में ही गलती है, ठीक है, एंड पॉइंट नहीं होता है इस केस में, हम कहते हैं स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 55 को समझना, यहाँ पे हम बोलते हैं इन तीनों की जगह पे क्या, two line segments with initial points, ठीक है, दो लाइन सेगमेंट्स होती हैं जिनका कुछ एक इनिशियल पॉइंट होता है, या दो रेज जिनका एक इनिशियल पॉइंट होता है, वहां से एंगल फॉर्मेशन होता है। इनिशियल पॉइंट से होता है, ना कि एंड पॉइंट पे होता है। क्लियर है? तो ये तीनों ही गलत है। Find out the incorrect statement if any, तो है, ठीक है, और करेक्ट क्या होना चाहिए था वो मैंने बता दिया, इनिशियल होना चाहिए, ठीक है, वर्ड एंड ना होके इनिशियल होना चाहिए। चलिए बोर्ड कर लेते हैं क्लियर और मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56 की तरफ। यहां पे ये क्या कह रहा है, in which of the following figure, इसमें से ऐसा कौन सा फिगर है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इज शोन।
जिसमें आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बोला है। अब देखो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब वर्ड परपेंडिकुलर का क्या मतलब होता है? वर्ड परपेंडिकुलर का मतलब जब किसी लाइन को, किसी भी लाइन को, प्लेन के ऊपर कोई भी लाइन को जब कोई दूसरी लाइन काटती है और वहां पे 90 डिग्री का एंगल फॉर्मेशन हो, मतलब दो लाइंस के बीच में जब भी 90 डिग्री का फॉर्मेशन होगा तो मैं वर्ड यूज करूंगा परपेंडिकुलर। लेकिन जब भी वर्ड बाइसेक्टर यूज होता है तो बाय का मतलब है दो इक्वल पार्ट, सेक्टर मतलब सेक्शन, सेक्टर का मतलब सेक्शन, दो इक्वल पार्ट्स में जब सेक्शन हो तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर is shown. अब इसमें से ऐसा कौन सा डायग्राम है जहां पे 90 डिग्री का एंगल भी बन रहा है और वो जो लाइन है जो 90 डिग्री का एंगल बना रही है वो दूसरी लाइन को दो इक्वल पार्ट में बांट रही है, तो वो है सिर्फ आपका सेकंड फिगर। फर्स्ट में भी ये दो इक्वल पार्ट नहीं है, परपेंडिकुलर है बट परपेंडिकुलर बाइसेक्टर नहीं है। बाय का मतलब दो इक्वल पार्ट में जिसका सेक्शन हो। क्लियर है? तो ये चीज आपको यहां पूछी थी। ए पार्ट के लिए मैं बोलूंगा इसका आंसर है सेकंड डायग्राम। इस केस में देखना एक लाइन है वो इंटरसेक्ट कर रही है और इस लाइन को दो इक्वल पार्ट में कर रही है, लेकिन यहां 90 डिग्री फॉर्मेशन नहीं हो रहा। ठीक है, ये 90 डिग्री का फॉर्मेशन नहीं है, तो हम इस केस में कहेंगे कि यहाँ पे ये जो एंगल है ये एक्यूट एंगल है। ठीक है, तो यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल नहीं है, इसलिए थर्ड नहीं है, सेकंड इसका आंसर है। बाइसेक्टर इज शोन, जहां पे बाइसेक्टर दिखाया है तो बाइसेक्टर दिखाया है तो बाइसेक्टर मैं कहूंगा ये लाइन बाइसेक्टर है, ये लाइन बाइसेक्टर है, ये बाइसेक्ट कर रही है। बाइसेक्ट मतलब दो इक्वल पार्ट में बांट रही है, किसको? बेसिक लाइन को। ये है बेस लाइन जिसको दो इक्वल पार्ट्स में बांटा जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे बोर्ड कर देते हैं क्लियर। तो यहाँ पे इस, इस फर्स्ट पार्ट के लिए मेरा आंसर है सेकंड और बी पार्ट के लिए बाइसेक्टर इज शोन, इसका आंसर है सेकंड एंड थर्ड। क्लियर? चलिए, ओनली बाइसेक्टर इज शोन, सिर्फ बाइसेक्टर दिखाया है, सिर्फ बाइसेक्टर। तो यहां पर ये वाला वो डायग्राम है थर्ड, जहां पे सिर्फ बाइसेक्टर दिखाया है, दो इक्वल पार्ट्स में बांटा है। अब मैं क्यों बोल पा रहा हूं दो इक्वल पार्ट्स, क्योंकि ये देखो नीचे तीन लाइन आ रही है। क्लियर है? तो यहां पे आंसर है हमारा थ्री।
चलिए, ओनली परपेंडिकुलर इज शोन, सिर्फ परपेंडिकुलर दिखाया है, बाइसेक्टर की बात ही नहीं हो रही, सिर्फ परपेंडिकुलर दिखाया है, वो फर्स्ट में दिखाया है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ परपेंडिकुलर दिखाया है, यहाँ पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर दिखाया है, ये परपेंडिकुलर दिखाया है, ये बाइसेक्टर दिखाया है। एक्चुअली ये क्वेश्चन आपको इसलिए दिया गया क्योंकि आपको इन तीनों शब्दों में अंतर पता चले। कौन से तीन शब्द हैं वो? बाइसेक्टर किसको बोलते हैं, परपेंडिकुलर किसको बोलते हैं, ठीक है, और ओनली बाइसेक्टर ओनली परपेंडिकुलर किसको बोलेंगे। क्लियर ये चीज? तो क्वेश्चन नंबर 56 हो गया हमारा यहाँ पे सॉल्व। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57 की तरफ। तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पे ये आएगा what is common in the following, what is common in the following figures first and second. तो पहला फिगर और थर्ड फिगर में क्या कॉमन दिखा रहा है? तो आपको यहाँ पे कॉमन दिखा रही है तीन लाइन, थ्री लाइन सेगमेंट्स कॉमन है, बस और कुछ तो कॉमन नहीं दिख रहा। थ्री लाइन सेगमेंट्स हैं, यहाँ पे भी ये एक, दो और तीन, यहाँ पे भी ये एक, दो और तीन, क्लियर है? तो तीन यहाँ पर हमें दिखा रही है। What is the common in the following figures first and second? Three line segments is common. In figure 2.36 first figure, क्या ये ट्रायंगल है? इस केस में ये पूछ रहा है क्या ये ट्रायंगल है, तो मैं कहूँगा no, it is not triangle. Why? क्यों ट्रायंगल नहीं है? क्योंकि ये क्लोज्ड फिगर नहीं बना रहा, because it is not forming any closed figure. ये कोई भी क्लोज्ड फिगर नहीं बना रहा, ठीक है। ट्रायंगल के लिए क्लोज्ड फिगर होना जरूरी है। तीन लाइन सेगमेंट मिलके एक क्लोज्ड फिगर बनाती हैं, थ्री इंटीरियर एंगल्स बनते हैं। यहाँ पे थ्री एंगल्स तो बन रहे हैं लेकिन क्लोज्ड फिगर नहीं है, इसलिए इसको ट्रायंगल नहीं बोलेंगे। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 57 सिंपल सा सवाल था, ठीक है। आपको ट्रायंगल और इस फिगर के बारे में अंतर पता होना चाहिए। कई बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, सर तीन साइड यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी तो तीन लाइन सेगमेंट है, ठीक है, यहाँ पे भी तीन एंगल है, यहाँ पे भी तीन एंगल है। भाई ट्राई एंगल उस फिगर को बोलते हैं जहाँ पे क्लोज्ड फिगर बनता है थ्री लाइन सेगमेंट्स का यूज करके। ये ओपन फिगर है, ये क्लोज्ड नहीं है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 की तरफ। तो ये बोल रहा है if two rays intersect with their point of intersection be the vertex of an angle of which the rays are the two sides. क्या बोला? अगर कोई दो रेज इंटरसेक्ट कर रही हैं, ठीक है, with their point of intersection, with their point of intersection be the vertex of an angle of which the rays are the two sides. ठीक है, यहाँ पे ये बोल रहा है कि ये दो रेज है, एक रे ये है, एक रे ये है, ठीक है। मैं ऐसा बोल देता हूं ये एक्स, ये ओ, ये वाई, दो रेज है, एक ओ एक्स है, एक ओ वाई है। तो इफ टू रेज इंटरसेक्ट, अगर ये दो रेज कहीं पे इंटरसेक्ट कर रही हैं, ठीक है, will their point of intersection, जो उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, विल मतलब क्या, क्या उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन वर्टेक्स कहलाएगा? तो यस, उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन वर्टेक्स कहलाएगा। Be the vertex of an angle of which the rays are the two sides, ये रेज उस एंगल का वर्टेक्स कहलाएगा, मतलब इनका जो एंड पॉइंट है, ठीक है, ये पॉइंट वर्टेक्स कहलाएगा क्या, उस एंगल में जहां पे ये दो रेज मिलके इसी एंगल की साइड बना रही हैं, आर्म्स बना रही हैं। तो यस, हम कहेंगे ये करेक्ट स्टेटमेंट इन ये लोग बोल रहे हैं। यस, मैंने विथ ड्राइंग आपको समझाया। क्लियर? मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 की तरफ। तो यहाँ पे बोल रहा है जो आपको फिगर दिया है, name any four angles that appear to be acute angle, जो आपको ऐसा लगे 90 डिग्री से छोटा है, तो ऐसे चार एंगल बताओ। अब जैसे चार एंगल अगर मैं बताऊंगा तो वो चार एंगल देखो, यहाँ पे ये 90 डिग्री से छोटा दिख रहा है, ये 90 डिग्री से छोटा दिख रहा है, ठीक है, और क्या 90 डिग्री से छोटा चल रहा है, तो ये वाला एंगल 90 डिग्री से छोटा है, ये वाला एंगल 90 डिग्री से छोटा है, ये एंगल, ये एंगल। अब ये, ये तो मैं बोल रहा हूं, क्या सर नाम बताएंगे? तो यस, नाम ले लीजिए। देखिए ए पार्ट के लिए angle A B C comma, अब ए बी सी बनाने के लिए ए बी डी, तो angle A B D and angle D B C, ठीक है। अब मैंने ये पूरा एंगल लिया था, ये मुझे 90 डिग्री से छोटा दिख रहा है, स्ट्रेट लाइन है बट 90 से छोटा दिख रहा है, ठीक है। अब ये 90 से छोटा है मतलब दो एक्यूट एंगल ने मिलके यहाँ पे ये एंगल बनाया होगा। कितने एंगल बनाए थे? नेम एनी फोर एंगल्स, कोई भी चार एंगल बताने हैं। बी पार्ट में मैं एक एंगल बोल देता हूं, एंगल ए डी सी, ये भी मुझे छोटा एंगल दिख रहा है, एंगल ए डी सी, और ये भी दो एंगल से मिलके बना है, angle A D B, angle A D B and angle C D B. तो छह एंगल तो मैंने ही बता दिए, चार सिर्फ बताने थे, ठीक है। नेम एनी टू एंगल्स, ठीक है, तो ये ए, ए पार्ट का ही मैंने जवाब दिया, ठीक है। अब बी पार्ट में क्या बोल रहा है, वो कह रहा है नेम एनी टू एंगल्स, कोई भी दो एंगल्स ऐसे बताइए जो आपको लगता है ऑब्ट्यूज है। ऑब्ट्यूज का मतलब मोटा एंगल, मोटा मतलब 90 डिग्री से बड़ा, 90 डिग्री से बड़ा मुझे ये वाला एंगल दिख रहा है। कौन सा angle? Angle B C D, angle B C D, ये 90 डिग्री से बड़ा दिख रहा है। ऐसे ही एंगल डी ए बी, ये एंगल भी मुझे बड़ा दिख रहा है, angle D A B, angle D A B, समझ आ रहा है? तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। क्वेश्चन नंबर 59 आपके सामने हो गया है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60, ठीक है, वो ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन नंबर 60 क्या कह रहा है, जो फिगर बना है क्या उसमें, ठीक है, इसका मतलब क्या, क्या उसमें AC प्लस CB को मैं AB के बराबर बोल सकता हूं? देखना, AC प्लस CB ये वाला पार्ट जब CB के साथ ऐड हो रहा है तो ये एक लाइन सेगमेंट AB बना रहा है। यस, मैं बोल सकता हूं, एकदम सही है। ठीक है, ये पार्ट जब इस पार्ट से मिल रहा है तो पूरी लाइन बन रही है AB। ठीक है, AB प्लस AC अगर मैं करता हूं, देखो क्या बोल रहा है, अगर पूरी AB में मैं और AC को ऐड कर दूं, ठीक है, तो उससे CB बनेगा। गलत, ऐसा नहीं है। आप देखिएगा, पूरी AB में से अगर मैं AC वाले पार्ट को हटा दूं, ठीक है, माइनस AC कर दूं, तो ये CB बनाएगा। यहां पे क्या बोला है, एडिशन का साइन दिया है, तो नो आएगा। ठीक है, हटाने पे CB बन रहा है, ठीक है, तो हटाने पे बन रहा है, ऐड करने पे नहीं बन रहा। चलिए, AB में जब BC ऐड करूंगा, क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है जब AB में BC को ऐड कर दूंगा, पूरी AB में BC को ऐड कर दूंगा तो CA बनेगा, ये वाला पार्ट बनेगा। तो भैया ये तो एकदम ही गलत बोल दिया। क्या है, क्या सही तरीका है? अगर मुझे CA चाहिए तो पूरी AB में से आप माइनस कर दो CB को, पूरी AB में से आप CB वाला पार्ट हटा दो, आपको AC मिल जाएगा। ठीक है, तो AC चाहिए अगर तो आपको माइनस करना पड़ेगा, किसके, पूरी AB में से CB को, ठीक है, माइनस। तो ये भी गलत स्टेटमेंट दिया है बस। ठीक है, तो यहां पर क्वेश्चन नंबर 60 तक इस पार्ट में हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चंस। आफ्टर 60th क्वेश्चन, मतलब 61th क्वेश्चन से जो आपके लास्ट क्वेश्चन तक के जो पार्ट्स हैं वो आप पार्ट नंबर 4 वॉच करिए। क्लियर है? तो यहाँ पे हमने पार्ट 3 को कर दिया है कंप्लीट। और यहाँ पे ये सारी वीडियोस आपको कहाँ देखने को मिलेंगी, तो आपको जाना है, आपको पता है, आपको जाना है गूगल राजा के पास। गूगल राजा के पास आप टाइप करेंगे Magnet Brains, टाइप करते ही आपके सामने जो इंटरफेस ओपन होगा वहां पे आपको यहाँ हेडिंग दिख रही है एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज। इस एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज को जैसे ही आप स्क्रॉल करके यहाँ आते हैं तो इसके हेड के नीचे आपको यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ से लेके किंडरगार्टन तक टर्म 2 एग्जाम की तैयारी चल रही है जो कि 10th क्लास के लिए चल रही है। ncert Exemplar का ये जो ऑप्शन दिख रहा है इस एग्जाम्पलर को आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएंगी वो सारी टीचर्स जो ncert exemplar पढ़ा रहे हैं, ठीक है, from class 6 to class 12। अब आपको वॉच करनी है class 6 maths NCERT exemplar की वीडियो। आप सिंपल इस पे क्लिक करिए वॉच नाउ पे, मेरी फोटो के नीचे यहाँ पे देखिए class 6 maths NCERT exemplar है। वॉच नाउ को जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे मेरे द्वारा पढ़ाई हुई पूरी ncert exemplar की बुक पे, ठीक है। ये एक बुक है ऐसा मान लो, प्रॉपर यहाँ पे तरीके से जमाया हुआ, मतलब प्रॉपर अरेंज्ड मैनर में हर एक वीडियो को प्रॉपर तरीके से अरेंज किया गया है, सीरियल वाइज प्रॉपर तरीके से आप घर बैठे सारी वीडियोस वॉच कर सकते हो। जिस टॉपिक का ncert exemplar का सॉल्यूशन आपको देखना है, जो से क्वेश्चन को देखना है, उस वीडियो पे उस टॉपिक पे जाके क्लिक करो और वहां से आप घर बैठे-बैठे तैयारी कर सकते हैं। तो इतना आसान है घर बैठे-बैठे तैयारी करना, वो भी 100% फ्री एजुकेशन magnet brains के प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। तो पूरी इंफॉर्मेशन को आप शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, अपने से बड़े जो आपके, अ, टच में हैं, आपके रिलेशन में हैं, ठीक है, उन सब तक हमारे ये मैसेज पहुंचाइए। और इसी के साथ में वीडियो को शेयर करना ना भूलिए, मतलब शेयर ही एक तरीका है आप जिस तरीके से हमारे बारे में ये पूरी इन्फॉर्मेशन उन तक पहुंचा सकते हैं। दूसरा, जो वीडियो अभी आप वॉच कर रहे हैं, यही वाली वीडियो, इसको लाइक जरूर दे दीजिए, क्योंकि क्या आपके लाइक से टीचर मोटिवेट होते हैं। इसी के साथ में सब्सक्राइब करना मत भूलिए चैनल को, तो बेल आइकन दबा दीजिए। किसी तरह की कोई फीस, कोई सब्सक्रिप्शन चार्ज आपसे इन फ्यूचर भी नहीं मांगा जाएगा, तो किसी तरह का कोई चार्जेस यहाँ नहीं है। आपको सिर्फ बेल आइकन इसलिए दबाना है क्योंकि पहले आप तक सारी वीडियोस आ जाएं। जैसे जैसे अपलोड होती जा रही हैं सिक्स क्लास की वीडियोस आप पहले वॉच कर पाएँ, आप तैयारी अच्छी कर पाएँ, ठीक है, आपके दोस्तों तक चीज़ पहुंच पाए, इसलिए सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। चलिए मिलते हैं इसके लास्ट पार्ट में, फोर्थ पार्ट में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.